नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Astro Sach पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। गुरुवार की रात चुपचाप फेंक देना, यहां पर पांच काली मिर्च जीवन के हर कष्ट से मिल जाएगी। आपको मुक्ति मां लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में होगी। धन की वर्षा। अगर आप अपने जीवन में चल रही हर तरह की समस्या, परेशानी, दुख से मुक्ति पाना चाहते हैं और अगर आप कहते हैं कि भाग्य बदल जाएं, आपका साथ दे, तो गुरुवार के दिन सिर्फ काली मिर्च का वह उपाय कर लीजिए जिसके बारे में हमारे धर्मशास्त्र में, में वर्णन है। ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है, काली मिर्च बृहस्पति ग्रह का कारक वस्तु होती है और अगर आपके जीवन में आप बृहस्पति दोष से परेशान हैं, घर का वास्तु दोष ठीक नहीं है या किसी बीमारी ने आपको जकड़ लिया है, आपके जीवन में धन टिक नहीं रहा है, आपको लगातार धन की हो रही है, वह आप अपने जीवन में देख रहे हैं कि आपका व्यापार चौपट हो गया है, तो दोस्तों मान के चलिए आपके जीवन में बृहस्पति ग्रह अच्छा नहीं चल रहा है। काली मिर्च बृहस्पति ग्रह से जोड़ती हुई होती है और अगर आपने काली मिर्च का उपाय गुरुवार के दिन किया तो सच मानिए इसका आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। यह सत्य है। बिना मेहनत किए धन कमाने की बात सोचना व्यर्थ है, मगर कभी-कभार चमत्कार होते हैं और धन की होती है। फिर चाहे अचानक बहुत अच्छी नौकरी मिल जाए या आपकी सैलरी बढ़ जाए या फिर व्यापार में अचानक से तेजी आ जाए और बेशुमार आपको धन की प्राप्ति हो जाए। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में ऐसा चमत्कार हो तो आज इस वीडियो में बताए हुए उन उपायों को कर लीजिए जो आपको काली मिर्च के द्वारा गुरुवार के दिन करना है और आप अपने जीवन में देखेंगे कि आपको एक सकारात्मक और चमत्कारी बदलाव देखने को मिलेगा। न केवल आपको काली मिर्च के उपाय करके अपने जीवन में हर तरह की परेशानी समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि विष्णु जी की कृपा से आप अपने जीवन में देखेंगे कैसे आपको सुख, समृद्धि, धन, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। दोस्तों ध्यान रखिएगा, काली मिर्च का उपाय गुरुवार के दिन किया जाए आता है तो यह कभी भी खाली नहीं जाता है, बल्कि काली मिर्च का उपाय करके आप अपने जीवन में अपने भाग्य और भाग्य का साथ पा सकते। देखिए दोस्तों, आपके जीवन की कैसी भी मनोकामना हो, आपके जीवन की कैसी भी परेशानी हो, हर चीज का निवारण आपको विष्णु जी के पास ही मिलेगा, क्योंकि विष्णु जी के हाथों में आपके बृहस्पति ग्रह का नियंत्रण होता है। बृहस्पति ग्रह एक उग्र ग्रह है। माना जाता है जिस व्यक्ति का बृहस्पति ग्रह अच्छा नहीं होता है वह अपने जीवन में चाहे जितनी भी मेहनत कर, कितना भी परिश्रम कर ले, कभी भी उसका कुछ भी नहीं हो सकता है, वो भी आगे नहीं बढ़ सकता है। परंतु अगर किसी व्यक्ति का बृहस्पति ग्रह मजबूत है और वह गलत निर्णय भी लेगा, उस निर्णय से भी उसको फायदा पहुंचता है। इसलिए हमारे धर्मशास्त्र में कहा गया है कि विष्णु महाराज जी की कृपा जिस व्यक्ति को भी मिल जाती है उसको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक पाता है। परंतु अगर विष्णु महाराज जी की गलत दृष्टि किसी मनुष्य पर पड़ जाती है तो वह करोड़पति इंसान तुरंत ही भिखारी बन जाता।
इसीलिए दोस्तों, बहुत से लोग जो होते हैं वो साढ़े साती और अररिया से डरते हैं। यह बात है जो विष्णु महाराज जी की गलत दृष्टि की वजह से किसी भी व्यक्ति के जीवन में आ जाते हैं। और अगर आपके जीवन में मान लीजिए आपने ऐसी कोई गलती कर दी थी जिसके वजह से विष्णु जी आपसे रुष्ट हो गए हैं और आपके साढ़े साती साती चल रही है, बढ़िया चल रही है, या आपके ऊपर कोई भी ऐसा बृहस्पति दोष है, तो दोस्तों हमारे वीडियो में बताए हुए आप लोग काली मिर्च के वहां उपाय कर लीजिए, जिसके बारे में हमारे धर्म शास्त्रों में वर्णन है। इन उपायों को करने के बाद आप अपने जीवन में खुद देखेंगे कि कैसे एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। इसीलिए दोस्तों, इस वीडियो को न केवल अपने लिए, अपने परिवार के भले के लिए लास्ट तक, अंत तक देखिएगा, क्योंकि यहां जो उपाय हम आपको काली मिर्च के बताने वाले हैं, यह इतनी ताकत व उपाय है कि यह ही आपको लाभ देंगे और आपके जीवन में हर तरह की परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि विष्णु जी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, विष्णु जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता हासिल हो, विष्णु जी के वरदान से आप अपने जीवन में हर तरह की सफलता को हासिल करें, तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में दीजिए जय विश्व महाराज जी की। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपके राशि के अनुसार ऐसा कोई उपाय होगा जिसको करके आपको कोई लाभ पहुंच सकता है, वह के हम आपके कमेंट का रिप्लाई में बता देंगे। इसलिए दोस्तों, सबसे पहले तो आप वीडियो लाइक कर दीजिए ए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डालना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, अब आपको हम काली मिर्च के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन उपायों को करके आपके जीवन में आपको कार्यात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। परंतु एक बात का ध्यान रखिएगा, काली मिर्च का उपाय तभी लाभ देता है जब इसको आप लोग नियम पूर्वक करते हैं। नियम के बिना आप उपायों को करेंगे आपको कोई भी लाभ नहीं मिलेगा, इसलिए बहुत ध्यान से सुनिएगा। कौन कौन से हम आपको उपाय बता रहे हैं, गुरुवार के किस मुहूर्त पर आपको यह उपाय करने हैं। इसलिए दोस्तों, आपसे निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। पहला उपाय है आर्थिक कष्टों से मुक्ति पाने का महा उपाय। दोस्तों, मान लीजिए आपने कोई कर्ज लिया था तो यह बात आपको भी पता होगी। कर्ज के चलते आप लोग ना खाना ठीक से खा पा रहे होंगे, ना आपको नींद आती होगी। दूसरी तरफ अगर आपके जीवन में पैसा नहीं आ रहा है, पैसा टिक नहीं रहा, तो भी आप बहुत परेशान होंगे। तो अगर आप आर्थिक कष्टों से परेशान हैं और आप चाहते हैं कि आपको आर्थिक से मुक्ति मिल जाए, तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बता रहे हैं। देखें, एक व्यक्ति के जीवन में आर्थिक कष्ट आते ही क्यों है? क्योंकि उसका बृहस्पति ग्रह बहुत ही कमजोर हो जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि विष्णु जी की कृपा से आपके आर्थिक कष्ट हमेशा के लिए खत्म हो जाएं, तो तीन गुरुवार वह उपाय कर लीजिए। आपको हम बताना रहे, सिर्फ तीन दो बार आपको यह उपाय करना है और तीन गुरुवार के बाद आपको विष्णु महाराज जी की कृपा ऐसी मिलेगी कि आपके आर्थिक कष्ट खत्म हो जाएंगे। आपको कोई कर्जा लिया हुआ था, जिस कर्ज के बोझ में आप लोग दबे हुए चले रहे थे, वह कर्ज भी खत्म हो जाएगा।
देखिए आपको क्या करना है। पहले गुरुवार से आपको किसी भी पति मंदिर है और ये सूर्यास्त के बाद आपको सारे उपाय करने हैं। सूर्यास्त के बाद किसी भी बृहस्पति मंदिर जाइए। बृहस्पति मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको वहां पर एक मिट्टी के दीपक में या पीतल के दीपक में यह सरसों का तेल लेकर के जाना है और वहां पर जलाना है। पूर्व दिशा में पूर्व दिशा में जलाइए। विष्णु महाराज जी के सामने आपको नतमस्तक होकर के खड़ा होना है। वहां पर ग्यारह बार बृहस्पति चालीसा का पाठ कर लीजिए। ग्यारह बार बृहस्पति चालीसा का पाठ करने के बाद आपको उसी जलते हुए दीपक में तीन काली मिर्च डाल देंगे। यह उपाय आप लोग तीन गुरुवार लगातार कर लीजिए। गुरुवार के बाद आपको विष्णु महाराज जी की कृपा की पके ऊपर कोई ऐसा दोष लगा हुआ था जिसके वजह से आप आर्थिक कष्टों से परेशान थे, वह आर्थिक कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। यह एक महान उपाय है दोस्तों, जो पुरातन काल के समय से चला हुआ आ रहा है। आप भी करके देखिए और सच मानिए, इस उपाय से बहुत ही ज्यादा लाभ। दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, वह है घर की बरकत का महा उपाय। यह एक ऐसा उपाय है जिसको आप करेंगे तो आपके घर की बरकत भी होगी, उन्नति भी होगी। आपके घर पर मान लीजिए ऐसा कोई दोष है, नकारात्मक शक्ति है जिसके हिसाब से आपके घर का माहौल अच्छा नहीं है, तो वह नकारात्मक शक्ति हमेशा के लिए चली जाएगी। देखिए दोस्तों, पूरे सप्ताह क्या होता है कि आप बाहर जाते हैं, आपके घर के मेंबर्स बाहर जाते हैं और वो जब आते हैं तो अपने साथ कुछ नकारात्मक शक्ति टीम को ले आते हैं, जिसकी वजह से आपके घर में माहौल बिगड़ जाता है और आप चाहते हैं कि यह नकारात्मक शक्तियां आपके घर से हमेशा के लिए चली जाएं। प्रत्येक गुरुवार को सूर्यास्त के बाद घर के मुख्य द्वार के बाहर एक सरसों के तेल का दीपक जलाए। एक सरसों के तेल का दीपक जलाने के बाद आपको उसमें एक काली मिर्च डालनी है। काली डालने से पहले आपको सिर्फ इतना बोलना है, जय विष्णु जी जी की। इतना आपको बस बोलना मान के चलिए, पूरे सप्ताह विष्णु जी की कृपा आपके घर पर बनी रहेगी। प्रत्येक गुरुवार को अगर यह उपाय करते हैं तो दोष तुम सच मानिए, आपका घर विष्णु जी की कृपा में बना रहेगा। तीसरा उपाय है बृहस्पति दोष से मुक्ति पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि बृहस्पति दोष से आपको मुक्ति मिल जाए, जैसे मान लीजिए आपकी चल रही है, पढ़ाया चल रही है, तो आपको क्या करना है? देखिए दोस्तों, बृहस्पति दोष से वैसे मुक्ति तो ही मिल पाती। एक बात को समझ लीजिए, बृहस्पति दोष के प्रकोप को कम किया जा सकता है। यह बात ध्यान रखिएगा, हमारे धर्मशास्त्रों में साफ साफ कहा गया है कि बृहस्पति दोष से कोई भी नहीं पा सकता है। अगर किसी व्यक्ति की साढ़े साती चल रही है, किसी व्यक्ति की अररिया चल रही है, है तो उसको उसको झेलना ही पड़ेगा। परंतु आप चाहे तो उसके प्रकोप को खत्म कर सकते हैं। अब आप खत्म करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है?
जब तक आपकी साढ़े साती चल रही है, जब तक आपकी अररिया चल रही है, एक काला कपड़ा लीजिए। एक काले कपड़े में आप लोग इक्यावन काली मिर्च डालिए। इक्यावन काली मिर्च पर ग्यारह रुपए डालिए। ग्यारह रुपए में दस रुपए का नोट होना चाहिए, एक रुपए का सिक्का होना चाहिए। इसको काले धागे से बांध रखे पोटली बना लीजिए। मंदिर प्रत्येक गुरुवार को सुअर जास्त के पास जाइए और इसी पोटली को किसी भी व्यक्ति को दे दीजिए। अगर प्रत्येक गुरुवार को यही करना शुरू कर देंगे तो आपके जीवन में जो बृहस्पति दोष है उसका प्रकोप लगभग लगभग न के बराबर हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति आपसे यह कहता है कि बृहस्पति दोष खत्म किया जा सकता है तो वह झूठ बोल रहा है। दोस्तों, हमारे धर्मशास्त्र में ऐसा कोई उपाय ही नहीं है कि बृहस्पति दोष को खत्म किया जा। हमारा चैनल आपको वही जानकारी देता है दोस्तों, जो एकदम सटीक जानकारी होता है। हम आपको कभी भी बहकाते नहीं हैं। हम कोशिश यही करते हैं कि आपका भला हो सके, परंतु आपसे निवेदन है, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। चौथा उपाय है व्याप्त को चलाने का महा उपाय। अगर आपका व्यापार ठप पड़ा हुआ है, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, तो दोस्तों इसकी कई वजह हो सकती है। हो सकता है कि आपके व्यापार में किसी ने लगा दी है, हो सकता है कि आपके व्यापार पर ऐसा कोई दोष लग गया है जिसकी वजह से आपका व्यापार ठप पड़ गया है और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल पड़े, तो आपको क्या करना होगा। बहुत ही आसान सा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। देखिए, आपको बस यही करना है, बृहस्पति मंदिर जाना है। बृहस्पति मंदिर जाइए। सबसे पहले बृहस्पति मंदिर में जाने के बाद बाद एक सरसों के तेल का दीपक जलाए। सरसों के तेल का आप जो दीपक जलाएंगे ध्यान रखिएगा, उसने एक काली मिर्च डाल दीजिए। का यह बृहस्पति जी के सामने करना है आपको, आप थोड़ा वहां से दूर हट जाइए। विष्णु महाराज जी की दृष्टि के सामने आपको एक काला कपड़ा लेना है। काले कपड़े पर को एक मुट्ठी काली मिर्च डालनी है। उसमें एक रुपये का ऐसा सिक्का डालना है जो करता पीटा ना हो, एकदम चिकना सिक्का हो। एक रुपये का सिक्का डालिए और ग्यारह लोग अब इस काले कपड़े की बना लीजिए आपको पोटली। इस पोटली को आपने जो बनाया है, इसको आपको गुरुवार की रात को आपको यह उपाय करना है सूर्यास्त के बाद, और इसी पोटली को तुरंत ही ले जाकर के अपने व्यापार मतलब अपनी दुकान में जहां से आप पैसे का लेन देन करते हैं वहां पर ले जाकर के रख दीजिए। सिर्फ इतना उपाय, इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो आपका बंद पड़ा व्यापार विष्णु महाराज जी की कृपा से चल पड़ेगा। यह आज का नहीं, पुरातन काल के समय का वह महान उपाय है दोस्तों, जो आपके जीवन में बरकत ला सकता है और आपके व्यापार को वापस से चला सकता है। तो तुरंत कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय विष्णु महाराज जी की। ब जो उपाय हम आपको बताने रहे हैं वह है रोग मुक्ति का महा उपाय।
अगर आपके घर पर कोई भी मनुष्य बहुत बीमार है, वह इलाज कराकर आकर अपना थक गया है और वह चाहता है कि वह ठीक हो जाए, तो वह महान उपाय शक कर लें। यह उपाय लगातार गुरुवार करना है। पांच गुरुवार के बाद वह रोगी व्यक्ति विष्णु महाराज जी की कृपा से ठीक हो जाएगा। आप करना कैसे हैं उपाय, इस बात को सुन लीजिएगा। देखिए, ये दिन के समय भी किया जा सकता है, रात के समय भी किया जा सकता है। तो यह उपाय करने के लिए आपको चाहिए ग्यारह काली मिर्च। जो भी व्यक्ति आपके घर पर रोगी है उसको उसके हाथ में दाएं हाथ ग्यारह काली मिर्च दे दीजिए, उसके बाएं हाथ में दे दीजिए सात रोटी। अब उस व्यक्ति से कहिए कि उस ग्यारह काली मिर्च को अपने सर के ऊपर से बाईं ओर से दाईं ओर लेफ्ट टू राइट सात बार इस काली मिर्च को घुमाएं। सात बार काली मिर्च को घुमाने के बाद इसको अपने घर के मुख्य द्वार के दूसरी तरफ कहीं भी फेंक दें और इस सात रोटी को किसी भी काले कुत्ते को खिला दें। यह उपाय पांच गुरुवार कर लें। वह रोगी व्यक्ति और पांच गुरुवार के बाद वह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी, तो वीडियो को लीक जरूर करें। धन्यवाद।